कल के लेसन में आपने सीखा था कि कैसे आप कस्टम ऑडियंस बना सकते हो based on website traffic. I hope आप लोगों ने कल प्रैक्टिस की थी और आप लोगों ने कस्टम ऑडियंसेस बना के देखी थी। कस्टम ऑडियंसेस मैं आपको बता नहीं सकता कि कितनी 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 ज्यादा अच्छे रिटर्न देती हैं। अभी मैं डेली कुछ लाख से डेढ़ लाख रुपए खर्च करता हूं just on Facebook ads, just on Facebook ads. और जो सबसे अच्छे रिटर्न्स आते हैं वो आते हैं फ्रॉम कस्टम ऑडियंसेस। सो अभी जो सबसे अच्छे रिटर्न आ रहे हैं मेरे को वो आ रहे हैं फ्रॉम कस्टम ऑडियंसेस, जैसे मैंने आपको बताया। सो कस्टम ऑडियंसेस अगेन एक तो हो गई वेबसाइट ट्रैफिक वाली, वेबसाइट ट्रैफिक से बहुत अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं। उसके बाद जो अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं मेरे पास वो आ रहे हैं फ्रॉम वीडियो व्यूज, ठीक है, फ्रॉम वीडियो व्यूज। जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैं वीडियो यूज करता हूं एड्स को रन करने के लिए, कोर्सेज को बेचने के लिए। सो, मैं क्या करता हूं, मैं डिफरेंट टाइप की ऑडियंसेस बनाता हूं बेस्ड ऑन वीडियो व्यूज, ठीक है। तो अभी जो सबसे अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं वो आ रहे हैं उन ऑडियंसेस से जिन्होंने मेरी वीडियोस देखी है 95%, राइट। तो अब ये कैसे आप अप्लाई कर सकते हो, देखो सपोज करो कि आपने एक वीडियो बनाई और आपने उस पर एड रन की, ठीक है। अब होगा क्या, उस वीडियो को कुछ लोग देखेंगे, कुछ लोग नहीं देखेंगे। जो लोग देखेंगे उसमें से भी लोग ऐसे होंगे जो आपकी वीडियो देखेंगे पूरी से 95% देख रहे हैं, या कुछ लोग होंगे जो आपकी वीडियो देखेंगे 50%, ठीक है। उसके बाद कुछ लोग होंगे जो आपकी वीडियो देखेंगे 25%, उसके बाद कुछ लोग होंगे जो आपकी वीडियो देखेंगे 3 सेकंड्स, कुछ लोग होंगे जो आपकी वीडियो देखेंगे 5 सेकंड्स। अब सपोज करो कि आपकी वीडियो किसी ने देखी 95% बट उसने आपका प्रोडक्ट नहीं खरीदा, देन अगर आप इन्हें रीमार्केट करोगे तो आपको बड़े ही एक्सेप्शनल रिजल्ट आएंगे, ठीक है। तो अब हमें करना क्या है, हमें ऐसे लोगों की ऑडियंस बनानी है जिस जिसने मेरी वीडियो देखी है। देन हम क्या करेंगे, हम इनको करेंगे रीमार्केट। प्लस जिसने मेरी वीडियो देखी है 95% मैं उसकी बनाऊंगा लुक अलाइक ऑडियंस और मैं उसको भी एड दिखाऊंगा, ठीक है जी, बिल्कुल परफेक्ट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम वीडियो व्यूज के बेस पे ऑडियंस बनाना, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, मैं अपने एड्स मैनेजर पे आया हूं, देन मैं जाऊंगा यहां पे टूल्स पे और मैं जाऊंगा ऑडियंसेस पे।
मैं आपको बता नहीं सकता कितनी ज्यादा पावरफुल होती है वीडियो। सो प्लीज आप वीडियोस बनाना स्टार्ट करो फॉर योर बिजनेस या for your personal brand, please do that. अभी अगर आ, आप जाके यूट्यूब पे देखोगे तो मैं डेढ़ सौ से ज्यादा वीडियोस बना चुका हूं, डेढ़ सौ से ज्यादा वीडियोस, राइट। सो अगर आप वीडियोस बनाओगे तो यू कैन नॉट इमेजिन कि आप क्या अचीव कर सकते हो। तो यहाँ पे हम काम करते हैं, मैं दूसरे अपने एड अकाउंट में आ जाता हूं और हम बनाते हैं audience based on video views, ठीक है। तो मैं गया क्रिएट ऑडियंस और मैं गया कस्टम ऑडियंस और देन मैं गया यहाँ वीडियो पे। कहां गया मैं? वीडियो। मैंने क्लिक किया वीडियो। अब ये देखो आपसे पूछ रहा है एंगेजमेंट, ठीक है, क्लिक किया। अब देखो कितने टाइप की आप बना सकते हो। पहली, people who viewed at least three seconds of your video, ऐसे लोग जिन्होंने आपकी वीडियो कितनी देर देखी है, एटलीस्ट थ्री सेकेंड्स। दूसरी, people who viewed at least ten seconds of your video, ऐसे लोग जिन्होंने आपकी वीडियो देखी है एटलीस्ट टेन सेकेंड्स। उसके बाद आता है people who either completely completed और viewed at least fifteen seconds of your video, ऐसे लोग जिन्होंने या तो आपकी वीडियो पूरी देखी या viewed at least fifteen seconds of your video, कम से कम पंद्रह सेकेंड देखी आपकी वीडियो। अगली, people who have watched at least twenty five percent of video, ऐसे लोग जिन्होंने आपकी वीडियो देखी है एटलीस्ट ट्वेंटी फाइव परसेंट। अगला है people who have watched at least fifty percent of your video, ऐसे लोग जिस, जिन्होंने आपकी वीडियो देखी है एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट। अगली, ऐसे लोग जिन्होंने आपकी वीडियो देखी है एटलीस्ट सेवेंटी फाइव परसेंट। और उसके बाद लोग हैं ऐसे लोग जिस, जिन्होंने आपकी वीडियो देखी है नाइन्टी फाइव परसेंट, राइट। अब आप खुद सोचो, ये आपकी वीडियो है, राइट, ये यहाँ पे कुछ लोग हैं जिन्होंने आपकी वीडियो देखी है थ्री सेकेंड्स, ठीक है, और यहाँ पे कुछ लोग हैं और इन्होंने आपकी वीडियो देखी है नाइन्टी फाइव परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट। अब आप मुझे बताओ आपकी सर्विस में कौन ज्यादा इंटरेस्टेड है, वो जिसने आपकी वीडियो देखी है थ्री परसेंट या वो जिसने आपकी वीडियो देखी है नाइन्टी फाइव परसेंट? जाहिर सी बात है वो ज्यादा इंटरेस्टेड है जिसने आपकी वीडियो देखी है नाइन्टी फाइव परसेंट। अब यहां पे देखो एक स्ट्रेटजी है जो आप अपने प्रोडक्ट या सर्विस के लिए यूज कर सकते हो, ठीक है। अब ये स्ट्रेटजी काम कैसे करती है? अंडर दिस स्ट्रेटजी आप अपना कैंपेन बनाते हो यूजिंग वीडियो। क्या यूज करते हो आप? वीडियो। बट मजे की बात क्या है, यहां पे आप कोई टारगेटिंग नहीं रखते।
ठीक है, आप कोई टारगेटिंग नहीं रखते, कोई टारगेटिंग आप नहीं रखते, बट आप करते क्या हो, आप सिंपल वीडियो चला देते हो विदाउट एनी टारगेटिंग, और जो भी आपकी वीडियो देखता है 75% या 95% आप उसको करते हो रीमार्केट। ठीक है, आप उसको करते हो रीमार्केट। तो आप ये स्ट्रेटजी अपने प्रोडक्ट या सर्विस के लिए ट्राई कर सकते हो। ठीक है, तो अब हम देखते हैं कैसे आप ऑडियंस बना सकते हो। तो पहली है people who have watched at least 3 seconds of video, तो आप इसे सेलेक्ट करो, देन ऑप्शन दे रहा है चूज वीडियोस, तो इसे क्लिक करो और यहाँ पे आप लिखो अपने पेज का नाम। ठीक है, अपने पेज का नाम लिखो। तो ये मैंने पेज सेलेक्ट किया, देन यहाँ पे बड़ी सारी वीडियोस आ रही हैं, तो सपोज मैंने ये सेलेक्ट किया और मैंने ये सेलेक्ट किया, जितनी वीडियोस हैं आप उन्हें सेलेक्ट कर सकते हो। ठीक, और मैंने यहाँ पे कर दिया कंफर्म। ठीक है, मैं ऑडियंस क्या बना रहा हूं, फेसबुक को क्या कह रहा हूं कि भैया इन चार वीडियो को जिसने भी 3 सेकंड्स देखा हो इन द पास्ट 365 डेज उसकी ऑडियंस बना लो। मैं 365 से ज्यादा नहीं ले सकता, मैक्सिमम मैं ले सकता हूं 365। अब एक चीज आपको यहाँ पे अगर डिफरेंस दिख रहा हो तो जब आप वेबसाइट के बेस पे ऑडियंस बना रहे थे तो आपके पास टाइम था 180 डेज, जब आप वीडियो व्यूज के बेस पे बना रहे हो तब आपके पास टाइम है 365 डेज। अब आप मुझे एक बात बताओ, क्या वीडियो व्यूज के ऑडियंस बनाने के लिए आपको फेसबुक पिक्सल की जरूरत है या नहीं? सोचो, 10 सेकंड सोच लो फिर बताओ, क्या वीडियो व्यूज के बेस पे ऑडियंस बनाने के लिए आपको फेसबुक पिक्सल की जरूरत है या नहीं? आंसर इज नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि ये जो आप ऑडियंस बना रहे हो ये ऑडियंस की एक्टिविटी हो रही है इनसाइड फेसबुक। ऑडियंस आपकी वीडियो कहां देख रही है? फेसबुक के अंदर। तो आपको किसी ऑडियंस, किसी पिक्सल की जरूरत नहीं है, राइट। और यहां पे लिखोगे आप ऑडियंस का नाम, क्या लिखोगे? 3 सेकेंड्स, या मैं यूजुअली लिखता हूं people who have watched 3 seconds, ठीक है। और देन आप कर दोगे क्रिएट ऑडियंस, बहुत ही सिंपल, ठीक है, कर दो क्रिएट ऑडियंस। अब सपोज मैं ऑडियंस बनाना चाहता हूं ऐसे लोगों की जिसने मेरी वीडियो देखी है 10 सेकेंड्स, तो मैं क्या create audience, custom audience, video, choose a content type, at least 10 seconds, choose videos, और वीडियो मैंने सेलेक्ट कर ली जिन जिन के मैं बनाना चाहता हूं, और यहां पे मैंने कर दिया कंफर्म और 365 ऑडियंस का नाम लिख दिया मैंने वॉच्ड 10 सेकेंड्स, क्रिएट ऑडियंस।
ये देखो ऑडियंस बन चुकी है, अभी पॉपुलेट हो रही है, ठीक है। ऐसे ही आप आगे और ऑडियंस बना सकते हो, create audience, custom audience, video, people who have watch से अब आप बनाना चाहते हो ऐसे लोग जिसने वीडियो देखे पचास परसेंट, तो fifty percent, choose video, video select की और कर दी कंफर्म, और यहाँ पे 365 और लिख दो यहाँ पे वॉच्ड 25% कर दो क्रिएट। सिंपल, एकदम सिंपल है। ऐसे आप ऑडियंसेस बना सकते हो। अब आपको करना क्या है, इन ऑडियंसेस का आप यूज करोगे जब भी आप रीमार्केट कर रहे हो इनको या आप लुक अलाइक ऑडियंस बना रहे हो इनको, राइट। तो फॉर एग्जाम्पल सपोज करो, अ, मैंने एक नया कैंपेन रन किया, एक नया कैंपेन रन किया और मैं क्या यूज कर रहा हूं, वीडियो, ठीक है, मैं यूज कर रहा हूं वीडियो, और वीडियो के नीचे एक लर्न मोर का कॉल टू एक्शन बटन है, उस बटन को क्लिक करके लोग मेरे लैंडिंग पेज पे जा सकते हैं, ठीक है। उस बटन को क्लिक करके लोग कहां जा सकते हैं, मेरे लैंडिंग पेज पे। अब होगा क्या, इनमें से कुछ लोग मेरी वीडियो देखेंगे, बटन को क्लिक करेंगे और लैंडिंग पेज पे जाएंगे, और यहां जाके या तो वो मेरा प्रोडक्ट खरीदेंगे या फिर नहीं खरीदेंगे, ठीक है। तो जो भी लोग मेरे लैंडिंग पेज पे आए बट मेरा प्रोडक्ट नहीं खरीदा, उसे मैं क्या करूंगा, रीमार्केट। प्लस काफी लोग होंगे जो मेरी वीडियो को 95% देखेंगे बट बटन को क्लिक करके मेरे लैंडिंग पेज पे नहीं आएंगे, तो मैं इनको भी क्या करूंगा अब, रीमार्केट, ठीक है जी। तो समझ गए ये रीमार्केटिंग वीडियो व्यूज बेस्ड जो रीमार्केटिंग ऑडियंस है उसका यूज क्या है। प्लस मैं क्या करूंगा, जिसने भी मेरी वीडियो देखी 95% इसकी मैं बना दूंगा लुक अलाइक ऑडियंस, परफेक्ट, ठीक है। तो अब आपका टास्क क्या है आज का, आपका टास्क ये है कि आप 5-6 ऑडियंस बनाने की कोशिश करोगे based on video views, right. कल हमने किया था कस्टम ऑडियंस के बेस पे, आज हमने किया वीडियो व्यूज के बेस पे। अब बाकी जितनी ऑडियंसेस बची हैं ये सारे हम कवर करेंगे कल के लेसन में। सो मेक श्योर कि आप आज कस्टम ऑडियंसेस बना रहे हो बेस्ड ऑन वीडियो व्यूज। साथ में आपने समझा कि इसका यूज केस क्या है, ठीक है। तो आप प्लान करो कि आप अपने बिजनेस के लिए इसको कैसे यूज कर सकते हो, क्या वीडियो बनाओगे, कैसे सारी चीजें करोगे, ठीक है जी। Thank you so much for watching this lesson.